ऑस्ट्रेलिया को 3 ओवर में 30 रन चाहिए थे। मैंने धोनी से कहा कि मुझे गेंद दे दो। पूर्व दिग्गज ने सेमीफाइनल मैच को किया याद। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 2007 में खेला गया T20 world cup का सेमीफाइनल मुकाबला काफ़ी रोमांचक रहा था। पूर्व भारतीय ऑफ स्पिनर गेंदबाज हरभजन सिंह ने बताया कि कैसे उस मैच में टीम इंडिया ने जीत हासिल की थी और क्यों उन्होंने MS Dhoni से कहा था कि उन्हें गेंदबाजी पर लगाया जाए। दरअसल 2007 के T20 world cup के सेमीफाइनल मैच में भारत ने पहले खेलते हुए एक सौ अट्ठासी रनों का विशाल स्कोर बनाया था। जवाब में ऑस्ट्रेलिया ने भी मैथ्यू हेडन की जबरदस्त पारी की बदौलत बखूबी रनों का पीछा किया। हेडन ने सिर्फ सैंतालीस गेंदों में बासठ रनों की पारी खेली थी। ऑस्ट्रेलिया को आखिरी 3 ओवर में सिर्फ 30 रन ही चाहिए थे। MS Dhoni को अब एक मुश्किल फैसला करना था कि वो किससे गेंदबाजी कराए। उनके तीसरे तेज गेंदबाज जोगिंदर शर्मा ने 2 ओवर में 31 रन दे चुके थे। हरभजन सिंह ने MS Dhoni से कहा कि मुझे गेंदबाजी पर लगाओ। इसके बाद हरभजन सिंह ने कहा कि उन्हें गेंदबाजी पर लगाया जाए। धोनी ने उनकी बात सुनी और वह हरभजन सिंह को गेंदबाजी पर लगाया दिया। स्टार स्पोर्ट्स पर बातचीत के दौरान हरभजन ने अपने उस ओवर को याद किया। उन्होंने कहा, मैंने धोनी से कहा कि मुझे गेंद दो। ऑस्ट्रेलिया को अभी भी 3 ओवर में 30 रन चाहिए थे। मैंने वो ओवर डाला और माइकल क्लार्क का विकेट चटकाया। इससे हमें काफ़ी फायदा हुआ। आपको बता दें कि हरभजन सिंह ने उस ओवर में केवल 3 रन ही दिए थे और माइकल क्लार्क का विकेट भी चटकाए थे। आखिर में टीम इंडिया ने 15 रनों से जीत हासिल कर फाइनल में जगह बना ली थी। इसके बाद फाइनल मुकाबले में पाकिस्तान को हराकर World Cup की ट्रॉफी अपने नाम की थी। भारत को T20 world cup जीते हुए 18 साल हो चुके हैं। उस सेमीफाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत की तरफ से बल्लेबाजी करते हुए सबसे ज्यादा Yuvraj Singh ने 30 गेंदों में 5 चौका और 5 छक्का के जरिए 70 रन बनाया था। MS Dhoni भी 18 गेंदों में 4 चौका और 1 छक्का के जरिए 37 रन बनाया था। रॉबिन उथप्पा 28 गेंदों में 1 चौका और 3 छक्के के जरिए 34 रन बनाया था। वहीं गौतम गंभीर ने 25 गेंदों में 4 चौका के जरिए 24 रन बनाया था। और, और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बॉलिंग करते हुए मिचेल जॉनसन ने 4 ओवर में 31 रन देकर दो, दो विकेट चटकाया था और माइकल क्लार्क ने 1 ओवर में 13 रन देकर 1 विकेट चटकाया था। और भारतीय टीम निर्धारित 20 ओवर में 5 विकेट खोकर एक सौ अट्ठासी रन बनाने में सक्षम हुआ था। निर्धारित 20 ओवर में एक सौ उनानबे रनों का पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सबसे ज्यादा मैथ्यू हेडन ने सैंतालीस गेंदों में चार चौका और चार छक्का के जरिए बासठ रन बनाया था। एंड्रियो साइमंस ने छब्बीस गेंदों में तीन चौका और दो छक्का के जरिए तैंतालीस रन बनाया था। आदम गिलक्रिस्ट ने तेरह गेंदों में दो चौका और दो छक्का के जरिए बाईस रन बनाया था और माइकल हासी ने बारह गेंदों में एक छक्का के जरिए तेरह रन बनाया था। और ऑस्ट्रेलिया के टीम निर्धारित 20 ओवर में सात विकेट खोकर एक सौ तिहत्तर रन बनाने में ही सक्षम हुआ था। भारत के तरफ से बॉलिंग करते हुए सबसे ज़्यादा श्रीशांत ने चार ओवर में बारह रन देकर दो विकेट चटकाया था और तीन ओवर में सैंतीस रन देकर जोगिंदर शर्मा भी दो विकेट चटकाया था। वही Irfan Pathan ने चार ओवर में चौवालीस रन देकर दो विकेट चटकाया था और Harbhajan Singh ने भी चार ओवर में चौबीस रन देकर एक विकेट चटकाया था। और भारत ने ज़बरदस्त बॉलिंग करते हुए ये मैच पंद्रह रनों से अपना नाम कर लिया था।
ऑस्ट्रेलिया को उस मैच में जीत हासिल करने के लिए आखिरी गेंद में 20 रन चाहिए थे, तो ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज ब्रेटली ने बल्लेबाजी करते हुए आखिरी गेंद पर चौका लगाया था और 15 रनों से भारत ने जीत हासिल की थी।
मैच में भारत की तरफ से बल्लेबाजी करते हुए बेहतरीन प्रदर्शन के कारण Yuvraj Singh को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया था। Yuvraj Singh ने 30 गेंदों में पाँच चौका और पाँच छक्का के जरिए सत्तर रन बनाया था।
आपको क्या लगता है इस साल जो T20 world cup West Indies और अमेरिका में होने वाला है, क्या उसमें भारत चैंपियन बन सकेगी? आपका राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और हम उम्मीद करेंगे कि वीडियो आपको पसंद आया। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने Cricket प्रेमी दोस्तों तक पहुंचने के लिए शेयर भी जरूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक Mahin Sports को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसे ऐतिहासिक वीडियो मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।